अप्रैल महीने में उगाई जाने वाली ये 4 सब्जियां इस गर्मी मुनाफा कमाए। जी हाँ दोस्तों, 4 सब्जियों के बारे में बताऊंगा जो अप्रैल में उगाकर आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हो। तो दोस्तों, sabji kheti के बारे में जैसे मैं लगातार वीडियो बनाता रहता हूं और एक से बढ़कर एक अच्छे वीडियो लाता रहता हूं, तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम हर बार कुछ न कुछ नया आपके लिए लाते रहते हैं और वीडियो आपको पसंद आए ऐसा हम लिखित में बनाकर लाते हैं। तो दोस्तों, पहले बात करेंगे sabji kheti में करेला। देखिए दोस्तों, अभी सीजन चल रहा है वैसे गर्मी का और महीना मार्च का। तो दोस्तों या किसान भाइयों, आप करेला अपने खेत में उगाएं। याद रखिए, करेला को कभी भी बिना ड्रिप का न लगाएं। ड्रिप इरिगेशन सिस्टम बहुत बढ़िया सिस्टम है, क्योंकि गर्मी का टेम्परेचर हाई होने वाला है और बूंद बूंद सिंचाई पद्धति से सीधे पानी जड़ों तक जाता है। तो करेला लगाए, लेकिन मल्चिंग और ड्रिप इरिगेशन लगाए, जिससे आपका पौधा अच्छा सा बढ़े। और अगर आप छत पर करते हैं तो छत पर भी उगा सकते हैं। दूसरी फसल कर, की बात करते हैं गिलकी या तोरई। गिलकी में आप मार्च 15 मार्च से पहले लगा सकते हैं, उसके बाद न लगाएं, यही सुझाव। मार्च में गिलकी लगाने से आपको इसका फ़ायदा मई में अवश्य मिलेगा, क्योंकि भाव अधिक हो जाते हैं, जिसके कारण से आपको मोटा मुनाफा मिल सकता है। तो दोस्तों, सीधी सी बात, गिलकी भी आप लगा सकते हो, कम खर्चीली खेती है, स्प्रे इसमें कम करना होता है। लेकिन बीज मैं बताता हूँ, V N R, V N R company का ही खरीदे, दूसरी कंपनी का आप खरीद सकते हो, लेकिन उसका सर्च रिसर्च ज़्यादा करें। पत्ता गोभी, जैसे आप जानते हो दोस्तों, पत्ता गोभी को कोई नुकसान वाली फसल नहीं है। आप इसे लास्ट अप्रैल तक भी लगा सकते हो, क्योंकि यह अप्रैल में लगाने पर लगभग अप्रैल, मई और जून, जून यानी कि पानी का मौसम आने तक आसानी से आप इसको बरसात में बेचकर मुनाफा कमा सकते हो। आप इसको अप्रैल के बाद ही लगाएं या अप्रैल में ही लगाएं, पहले न लगाएं दोस्तों, इससे आपको अच्छा मुनाफा होगा। दोस्तों, यह भी गर्मी की खेती की जाती है। टिंडा, दोस्तों टिंडा लगाने का उचित समय मार्च ही है। आप इसको 31 मार्च के पहले पहले लगा सकते हैं और यह फसल लगभग 40 दिन में आना शुरू हो जाती है और गर्मी में अच्छा खासा भाव रहता है टिंडा का मई जून में, जिससे आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। अगर आप मार्च में भी यह टिंडा लगाते हैं तो एक अनुमानित 10 मई या 15 मई तक आपका टिंडा तैयार हो जाएगा और फसल से आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हो। दोस्तों, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें।